फिर से Niyojit Teacher News 2.0 में आप सभी शिक्षक साथियों का स्वागत है। आइए देखते हैं नियोजित शिक्षकों के लिए अभी क्या खबर आ रही है। बिहार में छठे चरण की चौरानवे हजार शिक्षकों की बहाली की प्रक्रिया पाँच जून से शुरू करने का आदेश जारी। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी, बिहार सरकार कल से ही अभ्यर्थी आवेदन कर सकेंगे। आवेदन के साथ निम्न डॉक्यूमेंट्स जरूर लगाएं, नहीं तो आवेदन हो जाएगा रद्द। शिक्षकों की बहाली से जुड़ी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक देखें। उससे पहले अगर जे आपने भी मेरे channel Niyojit teacher news 2.0 को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल के सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन अवश्य दबा दें, नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि शिक्षा विभाग से संबंधित कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले आपको, तथा वेतन अपडेट भी जानने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आइए देखते हैं वीडियो को विस्तार से। अभी अभी बिहार के शिक्षा मंत्री ने संवाददाताओं से बताया कि बिहार के छठे चरण में चौरानवे हज़ार और तीस हज़ार शिक्षकों की बहाली की प्रक्रिया आज यानी अभी से ही शुरू करने के लिए शिक्षा विभाग के सभी अधिकारियों को आदेश जारी कर दिया है। हर हाल में जुलाई महीने में बिहार सरकार चौरानवे हज़ार शिक्षकों की नियुक्ति पर विद्यालय योगदान कराएगी। सभी नियुक्त शिक्षक 25 अगस्त को अपने विद्यालय में झंडा तोलन भी करेंगे। पटना उच्च न्यायालय द्वारा गुरुवार को राज्य के प्राथमिक से लेकर उच्च माध्यमिक तक के विद्यालयों में छठे चरण के नियोजन के बाद आवेदन नहीं करने वाले दिव्यांगों को मौका देने के निर्देश पर शिक्षा विभाग के तत्काल आगे की तैयारी आरंभ कर दी है। नियुक्ति की प्रक्रिया पूरी होने में दो से तीन महीने लगेगा। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने तीन दिनों के भीतर आवेदन के लिए विज्ञापन जारी करने का संकेत दिए हैं। आवेदन जमा करने के लिए दिव्यांगों को पंद्रह दिन का समय दिया जाएगा। आवेदन से लेकर नियुक्ति पत्र बांटे जाने तक कुल साठ से सत्तर दिन लगेंगे। नए आवेदनों के शामिल होने से मेधा सूची भी नए सिरे से बनेगी, फिर उस पर आपत्ति ली जाएगी। इसके बाद अंतिम मेधा सूची बनेगी, उसके बाद काउंसलिंग, फिर नियुक्ति पत्र बटेगा। उम्मीद है कि 15 अगस्त से पहले सवा लाख शिक्षकों की नियुक्ति पत्र बट जाएगा। उच्च न्यायालय के फैसले का शिक्षा मंत्री ने स्वागत किया है। शीत में कहा कि सरकार ने पिछले बजट सत्र में घोषणा की थी, शिक्षक नियुक्ति मामले में सरकार विशेष प्रयास कर न्यायालय से नियुक्ति की इजाज़त मांगेगी। कोरोना काल और कोर्टबंदी में भी वर्चुअल माध्यम से द्वारा लगातार मुख्य न्यायाधीश को कोर्ट में विशेष उल्लेख किया जाता रहा और आज इस मामले में हमें राहत मिली है। राज्य के शिक्षक के लाखों लाखों पद रिक्त थे। शिक्षक योग्यता परीक्षा पास अभ्यर्थी सड़क पर घूम रहे थे। सरकार इसे बहुत ही कष्टदायक स्थिति मानती है, इसलिए हम न्यायालय के आदेश का स्वागत करते हैं। शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने बताया कि वैसे तो सरकार का में नियुक्ति पूरी कर लेने की तैयारी में भी थी, लेकिन कोर्ट के आदेश में अब हम जल्द दिव्यांगों को अवसर देने के लिए विज्ञापन निकालेंगे। दिव्यांगों को आवेदन के लिए पंद्रह दिन का समय देना है। आवेदन आवेदन के बाद नया मेरिट लिस्ट बनेगा। नियोजन की पूरी कार्रवाई पूरी होने में दो से तीन महीने लग जाए बदल जाएगी। कई बार प्रयास से तैयारी मेधा सूची छठे चरण के तहत राज्य के प्रारंभिक विद्यालयों में करीब चौरानवे हजार और माध्यमिक उच्च विद्यालय स्कूलों में तीस हजार बीस पदों की बहाली की प्रक्रिया लंबे समय से चल रही है। दोनों नियुक्तियों की अधिसूचनाएं एक से पाँच जुलाई दो हज़ार उन्नीस को जारी हुई थी। इस आधा दर्जन नियुक्ति के शेड्यूल जारी हुए, लेकिन विभिन्न कारणों के इसे अंजाम तक नहीं पहुंचाया जा सका। दिव्यांगों की अपील पर हाई कोर्ट ने आदेश पर अगस्त 2020 को नियोजन की प्रक्रिया स्थगित कर दी थी। इसे पूर्ण बहाली के लिए सभी नियोजन इकाइयों द्वारा मेधा सूची बनाई जा चुकी है। अब दिव्यांगों के लिए नए आवेदन आने के बाद मेधा सूची बदलनी पड़ेगी। शिक्षा विभाग प्राथमिक, मध्य माध्यमिक एवं उच्चतर माध्यमिक स्तर पर सभी जिलों के दिव्यांगों के लिए के लिए आवंटित पद, उनके विरुद्ध कार्यरत दिव्यांगों और उनके हिस्से की रिक्त पदों का ब्यौरा जुटा चुका है। वीडियो में इतना ही। मेरी वीडियो लाइक अवश्य कर दे और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर दे। धन्यवाद।